नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है शिक्षा प्रवाह में। बेटा, शिक्षा प्रवाह की इस वीडियो में आप लोग देखेंगे क्लास ट्वेल्थ politicalscience के बोर्ड और preboardexam में जो भी मानचित्र पर क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे उन सभी क्वेश्चंस को इसके अंदर इंक्लूड किया गया है। तो आप लोगों को जो स्क्रीन पर दिख रहा है वो है वर्ल्ड का मैप और उन कुछ प्लेसेस को यहाँ पर दिखाया गया है जिन पर बेस कुछ क्वेश्चंस बनते हैं आपके एग्जाम्स में। तो चैप्टर वाइज क्वेश्चंस यहाँ पर आप लोगों को प्रोवाइड किए गए हैं। हर चैप्टर से कौन सा क्वेश्चन कौन कौन सी प्लेसेस मानचित्र में डिनोट करने के लिए आपसे पूछे जा सकते हैं वो हम इस वीडियो में यहाँ पर देखेंगे। लेकिन अगर उससे पहले आप शिक्षा प्रवाह पर पहली बार आए हैं या आपने अभी तक तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें इसी तरह की और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। आपके model test paper, CBSE sample papers, आपकी मार्किंग स्कीम, आंसर कीज़ और बाकी cbse अपडेट्स के लिए। इसी के साथ ही साथ बेटा, जिस किसी ने शिक्षा प्रवाह को सब्सक्राइब कर लिया है तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, जो कि चैप्टर एक से आपसे पूछा जा सकता है कि आपको A B C D E करके पांच देशों को यहाँ पर दिखाया गया है और उनके क्रम में आपको कुछ चीज़ें यहाँ पर बताई गई हैं, जैसे कि मिसाइल संकट से संबंधित देश कौन सा है, ए बी सी या फिर डी और ई, इनमें से कोई एक। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि मिसाइल संकट से संबंधित देश का नाम क्या है। तो देश का नाम है आपका क्यूबा। अब आपको ये पता होना चाहिए कि क्यूबा इस वर्ल्ड के मैप में कहाँ पर स्थित है। तो क्यूबा स्थित है जो इन्होंने ई वाला आपको बॉक्स दिया गया है, यानी कि ये एरो आपको यहाँ पर दिखाया गया है, उस एरो पर आप लोग दिखाएंगे क्यूबा को, यानी कि ई बॉक्स पर दिखाएंगे। इसी तरह से जो दूसरा क्वेश्चन है पूछा गया है, मित्र राष्ट्रों की अगुवाई करने वाला एक देश, तो वो कौन सा था? तो वो है फ्रांस। और फ्रांस कहाँ पर है? तो जहाँ पर इन्होंने डी बॉक्स दिया है, ये वाला एरिया फ्रांस है। थर्ड क्वेश्चन जो आपसे यहाँ पर पूछा गया है वो है धुरी राष्ट्रों की अगुवाई करने वाला देश कौन सा है? तो धुरी राष्ट्रों की अगुवाई करी थी इटली ने, और इटली यहाँ पर कहाँ पर है? तो जो बॉक्स ए को डिनोट कर रहा है तो वो दिखा रहा है इटली को। इसी के साथ पॉइंट फोर पे जाते हैं तो अगस्त 1945 में परमाणु बम का शिकार एक देश हुआ था और किस पर गिरा है परमाणु बम, हम सभी को पता है, द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान जापान। तो अब हमको दिखाना है जापान। तो जापान दिखा रहा है किसको? डी बी को। जो बी वाला आपका यहाँ पर बॉक्स है वो बी वाला दिखा रहा है जापान को। इसी तरह से पाँच में पूछा गया है दक्षिण पूर्व एशिया का एक देश, तो दक्षिण पूर्व एशिया अब आपका कौन सा बचा? सी बचा। तो अब आप दिखा देंगे किससे? पॉइंट सी से म्यांमार को। ठीक है, ये हो गया आपका सॉल्यूशन प्रश्न नंबर एक का, जो आपसे चैप्टर एक से पूछा जा सकता है। इसी तरह से एक और क्वेश्चन यहाँ पर आप लोगों के लिए है कि नीचे दिए गए विश्व में रेखा मानचित्र में पाँच देशों को वापस से A B C D E के द्वारा चिन्हित किया गया है और जो जानकारी यहाँ पर आप लोगों को दी गई है एक दो तीन चार पाँच, इनके आधार पे आपको उनको लगाना बिल्कुल जस्ट फर्स्ट क्वेश्चन की तरह। इसी के साथ साथ एक जानकारी यहाँ पर आपको दी गई है कि युगोस्लाविया का जो विघटन हुआ था और उसके बाद जो कुछ देश अस्तित्व में आए थे वो थे Slovenia, Croatia, Bosnia, Herzegovina, Serbia, Montenegro, Kosovo और मैसेडोनिया। सबसे पहले जो क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछा गया है वो है नाटो का एक सदस्य। तो नाटो का एक सदस्य कौन सा है? ई। ठीक है, तो ई को दिखाना है फ्रांस से। फ्रांस नाटो का सदस्य है जो कि ई हमको दिखाया गया है। सेकंड है वार्सा पैक्ट का एक सदस्य देश, तो वो है पोलैंड, और पोलैंड को दिखाया गया है सी से। तो आप लोग सी से, सी की जगह पर पोलैंड, आ, ये साथ में ही एक मैप भी है यहाँ पर जहाँ पर ये पोलैंड कंट्री को, यहाँ पर फ्रांस कंट्री को, ठीक है, इन सबको दिखाया गया है। थर्ड क्वेश्चन है बेटा जो आपसे पूछा गया है कि एक अन्य कम्युनिस्ट देश जो बाद में गुट निरपेक्ष आंदोलन का संस्थापक सदस्य बना, तो युगोस्लाविया था। अब युगोस्लाविया को हमें ढूंढना है कि युगोस्लाविया कहाँ पे होगा, तो आप ये ही साइड में जो मैप है इस मैप से भी देख सकते हैं कि युगोस्लाविया कहाँ पर है। तो हमें दिखाना है युगोस्लाविया, तो युगोस्लाविया ये डी जो कि ग्रीन कलर से यहाँ पर आपको दिखाया गया है। अब है किसी भी संगठन से संबंध ना रखने वाला देश कौन सा है, तो वो है स्वीडन। स्वीडन ने कहीं पर किसी से भी संबंध नहीं रखा, और स्वीडन को अगर हम देखें तो ये ग्रे कलर से हमें यहाँ पे नजर आ रहा है, ये रहा ग्रे कलर और ये रहा बॉक्स ए, यानी कि स्वीडन को हम दिखाएंगे बॉक्स ए में। वह देश जिसका शीत युद्ध के दौरान विभाजन हुआ, ये पांचवा क्वेश्चन है जो आपसे पूछा गया है। शीत युद्ध के दौरान विभाजन हुआ किसका? जर्मनी का। और कौन सा हमारा बचा हुआ है दिखाने के लिए, तो बी पॉइंट बचा हुआ है। लास्ट वाला क्वेश्चन तो हम इस तरह से भी कर सकते हैं, अगर हमें बाकी के चार मिल गए हैं तो लास्ट जो है उसको हम दिखा देंगे।
तो ये था आपका बेटा चैप्टर नंबर फर्स्ट पर बेस आपके दोनों मैप पर आधारित प्रश्न। इसी तरह से आपका जो चैप्टर नंबर टू है उसके अंदर से किस तरह का प्रश्न आपके सामने आ सकता है एग्जाम में, उसको देख लेते हैं। तो मानचित्र में ए बी सी डी करके आपको पाँच चिन्ह दिखाए गए हैं जिनको आपको डिनोट करना है और आप इसको अपनी एन सी ई आर टी के पेज नंबर 22, 24 और 27 पर देख सकते हैं। तो सबसे पहला है स्वतंत्रता की घोषणा करने वाला पहला सोवियत गणराज्य। तो ये कौन था? ये था लिथुआनिया, और लिथुआनिया को दिखाना है हमें बी से। तो इस मैप में आप यहाँ पर देखिए, ये थोड़ा सा ब्लर है, आप यहाँ पर भी वैसे लिथुआनिया को ढूंढ सकते हैं थोड़ा सा, अगर आप इसको ये देखिए, अभी ये थोड़ा थोड़ा सा हमको यहाँ पे नज़र आने लगा है। तो यहाँ पर हम लिथुआनिया को किससे दिखा देंगे? बी से। ठीक है, ये जो बी वाला ब्लू वाला पोर्शन है आपको दिख रहा होगा, ये है लिथुआनिया। नेक्स्ट क्वेश्चन बेटा जो आपसे पूछा गया है वो है 1993 में स्वतंत्र राष्ट्रों के राष्ट्रकुल का सदस्य बनने वाला देश कौन सा है? तो कौन सा है? जॉर्जिया। जॉर्जिया को दिखाएँगे हम ए से। कहाँ पर है जॉर्जिया? ये वाला हिस्सा, ये येलो वाला हिस्सा जो आपको दिख रहा है, जो एरो करके दिखाया गया है ए से, ये है जॉर्जिया। इसी तरह से सेकेंड थर्ड है अब आपका 1922 को की सोवियत संघ के निर्माण से संबंधित संधि को समाप्त करने वाला देश कौन सा था? सबसे पहले हमें आंसर पता होना चाहिए। तो संधि समाप्त करने वाला देश था यूक्रेन, और यूक्रेन तो आपको पता ही है, अभी रूस ने हमला किया हुआ है। तो यूक्रेन किससे दिखाएँगे हम? ये जो पिंक कलर है, सी हमने अल्फ़ाबेट से इसको दिखाया है, तो ये है यूक्रेन वर्ल्ड मैप पे। स्वतंत्र राष्ट्रों के राष्ट्रकुल में शामिल एक देश, वो कौन सा है? तो कजाकिस्तान। इसका आंसर होगा कजाकिस्तान, और कजाकिस्तान को हमें दिखाना है ई से। तो अब हम देख लेंगे, काफ़ी लंबा चौड़ा एरिया है कजाकिस्तान का वर्ल्ड मैप पे, ई से जिसको यहाँ पे डिनोट किया गया है, मैरून कलर से जो एरिया आप देख रहे हैं वर्ल्ड मैप पे वो कजाकिस्तान। सोवियत संघ के विघटन के बाद अस्तित्व में आया वह देश जो 10 वर्षों तक गृह युद्ध की चपेट में रहा, तो तजाकिस्तान, यहाँ पर लंबे समय तक गृह युद्ध चलता रहा। इसको हम दिखाएँगे किससे? ऑप्शन डी से। ऑप्शन डी, ये जो ग्रीन वाला हिस्सा आपको वर्ल्ड मैप पे यहाँ पे दिख रहा है, ये वाला हिस्सा तजाकिस्तान। ठीक है, ये था आपका चैप्टर नंबर टू पर बेस एक क्वेश्चन जो आपसे पूछा जा सकता है।
इसके बाद चैप्टर नंबर तीन पे आ जाते हैं। चैप्टर नंबर तीन आपका अमरीकी सशस्त्र सेना की कमान संरचना। तो ये बना रखा है भाई अमेरिका की यूरोपीय कमान किस एरिया में आप अगर देखोगे, पूरा का पूरा अमेरिका का मैप इस वक्त आपके सामने है। ठीक है, एक मिनट रुकिएगा। यस, तो अमेरिका की यूरोपियन कमान, अमेरिका की केंद्रीय कमान, पैसिफिक कमान, दक्षिणी कमान और उत्तरी कमान। ठीक है, ये पांच कमान अमेरिका की थी। अब इनको आपको दिखाना है। तो अमेरिका की उत्तरी कमान वाला क्षेत्र, उत्तरी कमान वाला क्षेत्र जैसा कि हमने ऊपर देखा, ई वाला एरिया जो कि रेड कलर से भरा हुआ है, ये था उत्तरी कमान वाला। उसके बाद दक्षिणी कमान वाला ये वाला एरिया, ये जो आपको सी से दिख रहा है, सी वाला ऑप्शन है ना, ये था उत्तरी के नीचे दक्षिणी। इसके बाद है यूरोपीय कमान। यूरोपीय कमान ये जो आपको पिंक कलर यहाँ पे नजर आ रहा है, ये था इसका यूरोपीय कमान। अमेरिका की केंद्रीय कमान, केंद्रीय कमान जस्ट यूरोपीय कमान के नीचे जो आपको स्काई ब्लू कलर में एरिया नजर आ रहा है, वो अमेरिका का केंद्रीय कमान वाला एरिया। बचा एक पैसिफिक, तो पैसिफिक ये जो आपको छोटा सा यहाँ पे एक साइड में ग्रीन कलर का दिख रहा है, ये अमेरिका का पैसिफिक कमान वाला एरिया। तो ये था आपका चैप्टर नंबर तीन से बेटा एक प्रश्न। नेक्स्ट प्रश्न है जो आपको इसी चैप्टर से पूछा जा सकता है, सेम पैटर्न यही है। इसके अंदर आपसे पूछा गया है नौ ग्यारह की घटना से संबंधित देश कौन सा है? सभी को पता है अमेरिका है। और अब अमेरिका को हमको कहाँ ढूंढना है वर्ल्ड मैप में? तो ये जो सी वाला हिस्सा है बेटा, ये वाला हिस्सा, ये है अमेरिका। इसके बाद बेटा हाँ सेकंड है 1990 के अगस्त में इस देश पर इराक द्वारा हमला किया गया। इराक ने हमला किया 1990 पे, किस देश में किया था? कुवैत पे किया था। अब हमको कुवैत ढूंढना है, तो कुवैत वर्ल्ड मैप पे हम कहाँ ढूंढेंगे? जहां पर ए ऑप्शन दिया गया है। हमको पता हो, सबसे पहले तो बेटा हमको ये पता होना चाहिए कि आ, मतलब क्वेश्चन का आंसर हमको पता होना चाहिए। और जब हमको आंसर पता होगा तो अब हमें ये भी देखना है कि वर्ल्ड मैप में वो जगह कहाँ पर है। इसके लिए सबसे पहले जो वर्ल्ड मैप दिखाया गया था उसके अंदर सारे politicalscience पे जो भी चीज़ें हैं उसको डिनोट किया गया था, जिसको कि आप थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाएगा, बहुत बड़ा है मैं समझ सकती हूँ, लेकिन इन क्वेश्चंस के माध्यम से धीरे धीरे हम इन चीज़ों को कवर कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, क्लिंटन के कार्यकाल में दूसरी सबसे बड़ी जो सैन्य कार्रवाई वाला देश था तो वो कौन सा था? सैन्य कार्रवाई बड़ी किसके समय में? क्लिंटन के समय पे।
तंजानिया को हमको किसको दिखाना है? ई लेटर से दिखा रहे हैं हम लोग यहाँ पे तंजानिया को। तंजानिया ये वाला एरिया जो आपको यहाँ पर दिख रहा है और ई से हमने तंजानिया को दिखाया है। क्वेश्चन नंबर फोर में आपसे पूछा गया है, वह देश जिस पर अमेरिका ने कई बार क्रूज मिसाइल से हमले किए थे, तो वो कौन सा देश है जिस पर क्रूज मिसाइल चलाई थी अमेरिका ने? तो हाँ जी, वो सूडान है। और सूडान कहाँ पर है? ये तंजानिया के ऊपर, ये वाला एरिया सूडान जिसको हम दिखा रहे हैं ऑप्शन बी से। फिफ्थ है, वह देश जिसके विरुद्ध अमेरिका के नेतृत्व में 34 देशों की मिलीजुली सेना ने मोर्चा खोला, जिसके विरुद्ध अमेरिका के नेतृत्व में एक देश के साथ, अमेरिका के साथ 34 देश एक साथ आए और उन्होंने उस देश पर हमला किया, तो वो देश कौन सा था? इराक। इराक को हम किससे दिखा रहे हैं? बिल्कुल जो अभी हमने दिखाया ना सूडान, उसी के राइट में थोड़ा सा ऊपर जा करके डी से हम दिखा रहे हैं इराक को। तो ये था सॉल्यूशन आपके ये वाले क्वेश्चन का। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये इसका सॉल्यूशन है बेटा। लेसन नंबर फोर से जो क्वेश्चन आपको पूछा जा रहा है वो है कि मैप आपको यहाँ पर एक आपकी हेल्प के लिए साइड में दिया गया है। ए बी सी डी में सेम वही पैटर्न है, अब बस आपको जवाब देना है। तो यूरोपीय संघ का एक पुराना सदस्य देश, यूरोपीय संघ का एक पुराना सदस्य देश कौन सा था? आयरलैंड। अब हमको आयरलैंड को दिखाना है, तो आयरलैंड को हम दिखा रहे हैं यहाँ पे, कहाँ पे? आ, अभी मैं थोड़ा सा अगर स्क्रीन को बड़ा करती हूँ तो ये देखिए, ये आपको यहाँ पर आयरलैंड दिख रहा है। अब इस आयरलैंड को हमें दिखाना है कहाँ? इस मैप पे। तो ये बिल्कुल साइड में जो सी वाला एरिया आपको नजर आ रहा है, ये है आयरलैंड। कौन सा? एक पुराना सदस्य देश किसका? यूरोपीय संघ का। अब यूरोपीय संघ का एक नया सदस्य है, आयरलैंड पुराना है और नया सदस्य हम सभी को पता है कि हाँ भाई पोलैंड एक यूरोपीय संघ का नया सदस्य देश है। तो अब हम इस मैप में देखेंगे कि पोलैंड कहाँ पर है, तो ये आपको नजर आ गया होगा पोलैंड, ये वाला एरिया। अब हमको पोलैंड यहाँ पर दिखाना है। एक मिनट बेटा, ये जो डी ऑप्शन आपको जहाँ पर लिखा हुआ दिख रहा है ये है पोलैंड। अब पोलैंड के बाद तीसरा प्रश्न है आप लोगों के लिए, यूरोपीय संघ वह देश जो सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य है, सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य है और वो यूरोपियन संघ में भी है, तो फ्रांस। अब फ्रांस हमको देखना पड़ेगा फ्रांस कहाँ पर है, तो ये आप लोगों की नज़र पड़ जानी चाहिए। ये जो रेड वाला एरिया हमको यहाँ पे दिख रहा है फ्रांस, तो यहाँ पर कौन सा है? ए वाला डिजिट्स लिखा हुआ है, तो ए वाले अल्फ़ाबेट जहाँ पे लिखा हुआ है वो वाला एरिया है फ्रांस।
नेक्स्ट है यूरोपियन संघ का वह देश जिसने मजिस्ट्रेट संधि का विरोध किया। मास्ट्रिख्ट संधि का विरोध करने वाला देश था स्वीडन। अब हमको स्वीडन ढूंढना है कि स्वीडन कहाँ पर है। तो ये येलो वाला एरिया आपको इस मैप में दिख रहा है, ये येलो वाला एरिया है स्वीडन। तो अब ये वाला येलो वाला एरिया यहाँ पर किस अल्फ़ाबेट से डिनोट हो रहा है? बी से। तो बी अल्फ़ाबेट जहाँ पर है वहाँ पर हम अपना आंसर देंगे बी, यूरोपियन संघ का वह देश जिसने मास्ट्रिख्ट संधि का विरोध किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है यूरोपीय संघ का वह देश जिसने यूरोप की साझी मुद्रा यूरो को मानने का विरोध किया था। डेनमार्क है बेटा वो सीधा सा, और हमारे पास बचा भी क्या है, सिर्फ ई बचा हुआ है, तो ये रहा डेनमार्क, सबसे छोटी सी जगह डेनमार्क। तो ये था बेटा आपका ये वाले क्वेश्चन का सॉल्यूशन। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये यहाँ पर आपको जो दिख रहा है ये इस क्वेश्चंस के आंसर्स दिए गए हैं। ये देखिए यूरोपियन यूनियन 2015, ये है आप लोगों का क्वेश्चन। नीचे दिए गए यूरोप के रेखा मानचित्र में पाँच देश डिनोट किए गए हैं और उनको आपको ढूंढना है। तो सबसे पहला है पुर्तगाल और फ्रांस के बीच स्थित यूरोपियन संघ का एक पुराना सदस्य देश। तो कौन था पुराना सदस्य देश? तो वो है स्पेन। स्पेन को अगर हम वर्ल्ड मैप में ढूंढेंगे तो कहाँ पर मिलेगा हमें? ये एरिया जो आपको यहाँ पर डी से दिख रहा है, ये वाला एरिया चला जाएगा आपका स्पेन के लिए। सेकेंड है बेल्जियम और नीदरलैंड के निकट स्थित यूरोपीय संघ का एक पुराना सदस्य देश। तो इसका आंसर होगा लग्जमबर्ग। अब लग्जमबर्ग हम यहाँ पर कहाँ पर देखेंगे? तो ये वाला एरिया मैप में, ये जहाँ पर आपको ये बी नजर आ रहा है, बी वाला एरिया लग्जमबर्ग। थर्ड है यूरोपियन संघ का एक नया सदस्य। यूरोपियन संघ का एक नया सदस्य कौन सा है? तो ए ऑप्शन पे हम जाएँगे चेक गणराज्य। ठीक है बेटा। नेक्स्ट है 2007 में यूरोपीय संघ की सदस्य ग्रहण करने वाला एक देश जिसने 2007 में सदस्य ग्रहण करी है, तो वो है बुल्गारिया। बुल्गारिया कहाँ पर स्थित है वर्ल्ड मैप में? तो ये वाला एरिया जहाँ पर हमको ये ई अल्फाबेट दिया गया है। अब है ब्रेक्सिट से संबंधित देश का क्या नाम है? तो ब्रिटेन है, और बचा क्या है हमारे पास? ब्रिटेन बचा है, ऑप्शन सी बचा है। तो ये वाला एरिया जहाँ पर हमको अल्फ़ाबेट सी दिया गया है, ये वाला एरिया हमारा आ जाएगा ब्रिटेन, सी ब्रेक्सिट से संबंधित।
बेटा ये थे आपके चैप्टर्स पर बेस कुछ
मानचित्र आधारित प्रश्न। आशा करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होने वाली है। वीडियो आपको मेरी अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक करना है, अपने दोस्तों के साथ क्लास ग्रुप में शेयर करना है, इसी के साथ चैनल को सब्सक्राइब करना है और मानचित्र पर आधारित अगर आपको कोई सेकंड वीडियो चाहिए तो उसके लिए कमेंट जरूर करना है।